नमस्कार साथियों मैं हूँ आपका दोस्त सूरज और आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपनी यूट्यूब चैनल इन्फरार्स में तो आईए आज का वीडियों सुरू करते हैं साथियों एक बार फिर से आपके लिए एक बेहतरिन प्रापर्टी लेकर हाजिर हैं जो कि लखनोग फैजाबाद रोग परता है जैसा कि आपने स्टार्टिंग में लोग किसें देखा ये चिनहेट जो तिरहा परता है उसका ये ओबर ब्रीज ये बना हुआ है इसके अगर हम अपोजिट साइड की बात करें जो अभी हमारे सामने श्री अद्यासिंग मिमोरियल इंटर कॉलेज है इसी की बाउंडरी के बगल लगा हुआ 5000 स्टार फिट का लेंड है जिसे की आप सेमी कामर्शल भी यूज कर सकते हैं चाहे तो आप बैड बना सकते हैं कोई आप बिल्डिंग भी वहाँ बना सकते हैं इसके अलामा आप कोई टेक्टरी और भी लगा सकते हैं बात कर लेते हैं इस लोकेशन को फिर भी समझने के लिए कि अगर कोई पुर्वांचल से आ रहा है पुर्वांचल से जैसे आप मठ्यारी चवरहा आप क्रॉस करते हैं उसके बाद जो आपको पहला ब्रिज पढ़ता है मठ्यारी के बाद वह आपका पढ़ता है चिनहेट तिरहा वाला इसी चिनहेट तिरहा से लगा हुआ है 100 मीटर के अंदर है मिमोरियल जो यह स्कूल है तो आईए हम चल कि आपको पूरा रास्ता दिखाते हैं कैसे हैं दो रास्ते हैं इसके एक तो इंट्री आपको इस रोड से मिल जाती है दूसरी इंट्री आपको सामने आगे देवा रोड पे यहां तक जो है लखनौ का जो मेट्रो है वह यहां तक परबोल के हो चुका है बहुत जल्दी मतलब आगे आपको काम भी देखने को मिलेगा क्योंकि फैक्टरी और लिए नोटीस आ चुका वह यहां से देवा रोड पे सिप्ट हो रही है धीरे धीर तो लगबग उसे भी सिप्ट होने में थोड़ा सा थाइम लगेगा तो आप जब आएंगे तो आप देखेंगे आप स्वेम पता कर सकते हैं यहां पर यह सारी चीजे हैं तो आईए चलके हम आपको दिखा देते हैं कि अंदर किस तरह से लोकेशन है इसकी और क्या चीजे ह हैं आप चारों तरफ से माँ को दिखा दें जिससे आकर आप सुएम आप चेक कर सकते हैं कि लोकेशन क्या है एरिया क्या है यह हम पहुंच चुके हैं इस्कूल इस्कूल का में गेट लिए है कि यह अब दुकान देख रहे हैं यह दुकान अपनी ही प्रापर्टी में यहां से लेकर आगे तक तो दोस्तों हम लोकेशन तक आ चुके हैं लोकेशन यही है जैसा कि मैंने पहले बताया था यह नगर निगम में आता है यह रोड आगे जो सीधे चली जाएगी आगे जाके इसमें फिर आप माय घुम जाएंगे तब भी आप में रोड पे पहुंच जाएंगे और इसका अगर हम लोकेशन की बात करें यह गेट अहां है मेवोरियल इंटर कॉलेज यह है और अगर नगर निगम की बात किया जाए जो टैंक है वो भी बना हुआ है वो आप देख सकते हैं यह सीवरेज का टैंक बना हुआ है और यह जो दुकान है यह भी इसी प्रापरटी के अंतरगत आती है तो दूसरा यह है इस कोने तक जहां पर आप देख रहे हैं यहां तक यह है तो अगर इसका फ्रेंट देखा जाए तो सोफिट का है जो कि आप देख रहे हैं रोड से जो है सोफिट इसका फ्रेंट है इसमें आपको तीन तरफ से रोड निकल सकती है इसमें तीन तरफ से रोड निकली हुई है एक आप सीधे जाके आप बाएं मुड जाएंगे दूसरा आप इधर से मुड के आप आगे चले जाएंगे और आगे से फिर टर्ण होके आप सीध ताउन फिठ है मोके पर लेकिन कागज पे 50 फिठ हैं दूसरा हिस्सा आपको एश्टरा उस साइड में भी मिल जाएगा तो यह आप अंदर से देख सकते हैं इसमें आप रोहाउस भी बना सकते हैं चाहें तो क्योंकि फ्रेंट आप इसमें 5 रोहाउस आपके बहुत आसानी से बन जाएंगे और जैसा कि आजकल जो लखनों में जो डिमांड चल रही है बीस बाइप पचास के आप हमेशा देखने जितने भी रोहाउस लगभग मैंने सो वीडियो में बना चुका हूं तो लगभग जो मैंने देखा है कि उसमें हजारी स्कॉार फिट में बीस बाइप आपने स्टार्टिंग में आपने देखा होगा नगर निगम के अंतरगत है सीवर लाइन बनी हुई है इसमें जो है समर सेवल पंप भी आपको लखके मिला चारो तरफ जो बाउंडरी है इसके उपर भी आप बना सकते हैं सिर्फ आपको पिलर डालना है क्योंकि जो इसकी कि जो न्यू जो भरी गई है वो इन्होंने अपने लिए उस ताइम भरवाया था चारो तरफ अगर आप देखेंगे यह लगबग 6 फिट की पूरी बाउंडरी बनी हुई है मोगे पे तो एक बार में चाओंगा पूरा में चारो तरफ आपको दिखा देता हूं इसमें है यह चारो तरफ आप इसकूल आप देख सकते हैं और पीछे तक आपको इसकूल दिखेंगा इसकूल की बाउंडरी तक यह पूरा है इसमें अभी भाया लोग रहे रहे हैं और यह आपका में गेट रहेगा यह अंदर से मैंने आपको इसका दिखा दिया कितना स्पेस है और चारो तरफ आपको बाउंडरी भी दिख रही है यह छे फिट की बाउंडरी है चारो तरफ दोस्तों आपने यह पूरी प्रापरटी देख लिया अब बात कर लेते हैं इस प्रापरटी का प्राइस ऑनर ने जो निर्धारित किया है बाश्ट सो पचास रुपे पर रोड बनी हुई है नीचे सीवरेज यह सारी चीजें अब बात कर लेते हैं इस लोकेशन से डिस्टन्स की कमता चव रहा यहां से जो है एक किलो मीटर की दूरी पर है और पॉली टिकनिक आपका यहां से तीन किलो मीटर की दूरी पर है तो बहुत ही अच्छी लोकेशन है अगर आप यहां पर आ रहे हैं नीचे डिस्क्रिप्टिन बाक में मोबाइल नंबर दिया गया है अगर कोई जानकारी मिस हो गई हो तो आप मुझे कॉल कर लीजिए मैं आपको पूरी जानकारी दूँगा धन्यबाद शाते हैं तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो कम सबसे पहले आप तक पहुंचें मिलते हैं फिर किसी ऐसे ही वीडियो में तब तक के लिए सुक्रिया धन्यबाद जैए